गुद्मॉर्णिंग फ्रेंड्स दिस दिपक शोहन दोस्तों कुछ समय पहले मुझे एक स्टूडेंट ने मेरे एक वीबर ने कुश्टन किया था किस तर आप वीडियो शुरू करते समय दिस दिपक शोहन क्यों कहते हैं मैसिल्प दिपक शोहन या अयम दिपक शोहन क्यों नहीं कहते हैं और भी इसके पहले भी मेरे बहुत से स्टूडेंट से कहा है कि सर्ग्रामर के साथ साथ आप एक इंडुड़क्शन वाला वीडियो लेके आए तो दोस्तों आज मैं आपके सामने एक इंडुड़क्शन वाल आपने तो सुना हों का फर्स्ट इंडुड़क्शन इस लास्ट इंडुड़क्शन तो देखते हैं कि आज हम लोग इंडुड़क्शन को कैसे दें और सामने ओलों को हम लोग इंडुड़क्शन को कैसे करें चलो दोस्तों करते हैं कि इंडुड़क्शन हम लोग को कैसे द लोग बैटे हुए हैं तो आप उनके सामने अदब से पेश आएंगे, उनके सामने आपको अदब से पेश आना पड़ेगा, और अगर आपके फ्रेंड्स हैं, आपके हम उम्र हैं, तो उनके सामने आप लोग एक नॉर्मल तरीकी से बात कर सकते हैं, फ्रेंडली बात कर सकते ह जैसे, नॉर्मली अगर मैं बुलू कि Hi, Hi, Hello, I'm Deepak Chophan, आप अपने नॉर्मली जो प्रेंड्स है, आपके हम उम्रें उनके साथ आप ऐसा कह सकते हैं. उनके साथ आप ऐसा कह सकते हैं, जो आपके हम उम्रें हैं. और अगर आपको लगता है कि वहाँ आपसे बड़ें बैटें ह तो आपको friends के अलावा good morning friends good morning sirs good morning madams यह depends करेगा कि आपके जो listener है वो कौन है उनको देखके आपको बोलना है उसके बाद आपको अपना नाम बताना है सबसे पहले greeting करना बहुत जरूरी दोस्तों आपको जब भी अपनी बात्चित की शुवाद करते हैं तो आपको सबसे पहल जीडी में भी अधिकतर आप लोग एकदम बोलना चालू कर देते हैं लेकिन आपको शॉर्ट में यह बोलने की पुश्चिस करना है सेकंड तरीका यह होगा लेट में इंट्रड्यूज माइसेल आयाम दीपक चोहान बात्चित के बीच में सब लोग अपना अपना ओपिनियन रख रहे हैं तो उस बीच में जहां पर भी आपको समय मिलता हो या नहीं मिल पा रहा है तो फिर आपको वहाँ पर चांच छिनना पड़ेगा वहां आप कह सकते हैं लेट में इंट्रड्यूज माइसेल मुझे दोस्तों कभी भी आप माइसल्फ दिपक चोहन नहीं बोलेंगे क्योंकि माइसल्फ एक रिफ्लेक्सी प्रोनाउन है तो कभी भी रिफ्लेक्सी प्रोनाउन या फिर सेल्फ प्रोनाउन से वाक्यू की श्रुवात नहीं होती है लेकिन दोस्तों बहुत बड़े-बड़े से माई जिर्व राज मलहुत्रा, बोलना तुझा अच्छा लगता है, हम अधर बड़ा अफेक्ट्व लगता है, मैस जिर्व राज मलहुत्रा, तो हम लोग इसको ऐसा बोल देते हैं, लेकिन ये ग्रामेटिकली रहोंग है, आपको आयम दिपक चोहान, दिस इस दिपक चोहान ऐसा कहना है, पुछ समय प्रिजेंटेशन के समय, या जीडी में बीच में अगर आप आजाते हैं, तब आप कहेंगे कि allow me, या let me, या permit me, permit me to introduce myself, आप ऐसा बोलेंगे, उसके बाद दिस इस लगा कि आप बोल सकते हैं, लेकिन आपको with humble smile on your face, आप क्योंकि बीच में conversation के बीच में आप आप गए हैं, उनकी बात्चीत को काटते हुए, या समय निकाल के आपने बोला है, तब आपको with smile face, let me introduce myself, allow me to introduce myself, उसके बाद आप अपना opinion रखी है, क्योंकि आपके पास में जो बिचार आए, वा रख नहीं पा रहे हैं, दिपक चोहान, I am दिपक चोहान, and I would like to put my opinion here, उसके बाद आप अपनी बात को आगे आईए, दोस्तों, आप ये भी कह सकते हैं, by the way, I am दिपक चोहान, लेकिन जब आप presentation देने के लिए शुरू में खड़ें, तब आप by the way आप आप दिपक चोहान नहीं को लेंगे, conversation के ब बड़े हैं, तब आप बोलेंगे, hello friends, hi friends, और आपके prestigious हैं, आपके सावने बड़े हैं, ज्यादा आप respected लोग हैं, तब आप बोलेंगे good morning friends, friends ना बोलते हैं, आप sirs कह सकते हैं, madams कह सकते हैं, good morning ladies and gentlemen कह सकते हैं, मतलब आपके जो viewers हैं, या आपके listeners हैं, उनको देख के आप को यह बोलना पड़ेगा, by the way, conversation के बीच में, during conversation, by the way, I am Deepak Chauhan, by the way, this is Deepak Chauhan, I would like to put my opinion here, that the population of India is increasing daily, उसके बाद आप जो भी बोलना चाहें, जिस भी topic पर बाद चल रहा हैं, आप उसकी बात को आगे बढ़ा सकते हैं, और दोस्तों, किसी ने आपको पहले introduction दे दिया, उन अगर कोई अपना introduction देता है, कि I am Raj Malhotra, तो आप उसको कह बोलेंगे, nice to meet you, Mr. Raj, pleased to meet you, Mr. Raj, happy to meet you, Mr. Raj, glad to meet you, Mr. Raj, ये आप कह सकते हैं, अगर सामने वाले ने पहले introduction दे दिया, जब उन्होंने पहला अपना introduction दे दिया, उसके बाद आपको उससे हाथ मिला कर, नमस्कार करके, जो भी आपके पास में तहजीव है, उसको करने के बाद आप उससे बलेंगे, nice to meet you, Mr. Raj, please to meet you, Miss Rina, जो भी है, नाम नहीं लेंगे तो भी चलेगा, आप किवल इतना कह सकते ह एपको, happy to meet you, यह आप कहते हैं, उसके सामने with smiling face, next, उसके बाद आप कह सकते हैं, I hope that you know me, मैं उमीद करता हूँ कि आप मुझे जानते हैं, I hope you recognize me, I hope that we have made somewhere else, मुझे लगता हैं कहीं मिले हैं, मुझे लगता है या मैं उमीद करता हूँ कि आप मुझे जानते हैं, मैं उसके बाद फिर बलेगी यह आप पोस, I know you, पोस कपना उले में, अगर दोस्त आप, my friends, अगर आप किसी को introduce करवाना चाह रहे हैं, किसी और से introduce करवाना चाह रहे हैं, अपने घर पर या कहीं और पर, तब आप किन वाक्यों का इस्तमाल करेंगे, यह देखते हैं, I would like you to meet my friend, आप का दोस्त आप के घरा है, आप अपने परिवार से मुलाकात करवाना चाह रहे हैं, उसकी मलाकात करवाना चाह रहे हैं, उसके आप अपनी बात को आगे बला सकते हैं, Allow me to introduce my friend, यह कह सकते हैं, this is Raj Malhotra, he is Raj Malhotra, आप he, या this, या she से भी कह सकते हैं, this से भी कह सकते हैं, उस समय, जब आप किसी का introduction दे रहे हैं, अपने घर पर या कहीं और, Well, this is my friend, Mr. Raj, this is my friend, Ms. Reena, this is my friend, allow me to introduce my friend, Mr. Raj, etc, etc, well, this is, well, this is my friend, Mr. Raj, well, this is my friend, Ms. Reena, well, this is my friend, so, so, जो कि आपके दोस्त हैं, इस बगार की बाते करके, आप सामने वाले का introduction दे सकते हैं, अपना introduction दे सकते हैं, सामने वाले को impress कर सकते हैं, और दोस्तों, जब भी आप introduction दे रहे हैं, तो थोड़ी सी, हलकी सी, मैं तो चाहूंगा, prepared होके आप जाएंगे, थोड़ा सा बोल के जाएंगे, कोशिस कर आपका confidence दिखेगा, और आपको लोगों के eye content के साथ बोलना है, उनकी आखों में आखे डालके, आखों पर नजर रखते हुए बोलना है, दिवारों को देखते हुए, यू, यू, ऐसे करके नहीं बोलना है, आपको confidently बोलना है, लेकिन तयार होके जाएंगे, तो आप confidently बोल होते हैं, बहुत से लोग ऐसे बोलते हैं कि hello friends, good morning, I am here to introduce myself, hearty good morning to everyone, this is Deepak Chohan, I am here to introduce myself, so friend I am Deepak Chohan, you can call me Deepak Chohan, इस पकार की बाते करके वो आगे बढ़ते हैं, तो दोस्तों आपको introduction देना है, एक प्रभावी धंग से देना है, confidently देना है, और that's all, मुझे उम्मीद है आज क ये छोटा सा प्रयास आपको पसंद आया होगा, और दोस्तों अगर ये आपको वीडियो आज का अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक करें, अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें, और चेनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब कर दीजे, दोस्तों कोने में बटन है, और क्या, कुछ तो नहींगा, धन्यवान बहुत जल्द मिलते हैं इसी पेकार की नए कोशिस, नए प्रयोगोव साथ, एंक्यू झाल